हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग एसबीआई के बारे में बात करेंगे। एसबीआई के लिए काफ़ी अच्छा न्यूज़ है। आप बैंकिंग के एस्पायरेंट हैं, आप एसबीआई एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, इंडिया में जो फाइव लार्जेस्ट पब्लिक कंपनी है उसमें एसबीआई का रैंक जो है थर्ड आया है, यानी Indian oil corporation O N G C के बाद जो है एसबीआई का रैंक आता है। और ग्लोबल फाइव हंड्रेड फॉर्च्यून की बात करें तो एसबीआई जो है forty three largest bank in the world आता है और ओवरऑल जो है टू हंड्रेड ट्वेंटी वन rank आता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग इस न्यूज़ के बारे में बात करेंगे, अपॉर्चुनिटी, एम्प्लॉयमेंट बेस और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप सब लोग जो है इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और आप अपने चैनल banking career पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आप सभी को डेफिनेटली यहाँ से मदद मिलेगा। और दोस्तों, आप न्यू कैंडिडेट हैं, अभी भी आप बैंकिंग एग्जाम का प्रिपरेशन स्टार्ट किए हैं, आप S B I clerk exam, S B I P O exam या आई बी पी एस के एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग जो है Unacademy का कोर्सेज जो है आप Subscription ले सकते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप अपने फेवरेट teacher को जो है आप चूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बेसिक से लेकर के एडवांस लेवल का सब कुछ है सिखाया जाएगा, आपका जो है सभी सिलेबस जो है कवर होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों, इसमें आप जो है लेक्चर को जो है डाउनलोड करके आप जो है बाद में भी देख सकते हैं। आप इसको लैपटॉप पर, डेस्कटॉप पर, मोबाइल पर कहीं भी आप इसको देख सकते हैं। आपका जो डाउट है टॉप एडुकेटर से जो है आप पूछ सकते हैं, एग्जाम का प्रिपरेशन कैसे करना है आपको प्रॉपर जो है यहाँ पर एडवाइस किया जाएगा। तो आप न्यू कैंडिडेट हैं तो आप कोर्सेज को जो है Subscription ले लीजिए। आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया हूँ, आपको ये Subscription जो अमाउंट दी है आपको ये पे करने की जरूरत नहीं है। आपको सिंपल एक कोड यूज करना है यू के टेन, आपको जो है दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और आप न्यू कैंडिडेट हैं, Unacademy पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप यू के टेन कोड यूज कीजिए, आप सभी के लिए बहुत सारे मटेरियल जो है अनलॉक हो जाएगा। वहाँ से भी आप पढ़ करके अपने एग्जाम में काफ़ी अच्छे स्कोर कर सकते हैं। ये जो टेन परसेंट डिस्काउंट है Unacademy पर, ये बहुत जल्दी जो है ऑफर जो है जाने वाला है, तो इसका लाभ आप उठा सकते हैं, आप इसको जा करके ले सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इस न्यूज़ के बारे में। अभी रिसेंट में जो है एक आर्टिकल छपा था, मैं आप सभी को आर्टिकल जो अपने टेलीग्राम चैनल पर जो है शेयर कर दूंगा। इसमें जो है एसबीआई का रैंक जो है इंडिया में जो five largest public sector company है इसमें जो है थर्ड आया है। और दोस्तों एसबीआई की टोटल एसेट की बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली जो है फाइव हंड्रेड बिलियन जो है एसबीआई का एसेट है, यानी इंडिया का सबसे बड़ा बैंक है एसबीआई। तेईस परसेंट जो है मार्केट शेयर है बाई एसेट, यानी बैंकिंग सेक्टर की बात करें तो एसबीआई का जो है तेईस परसेंट जो है मार्केट शेयर है और पच्चीस परसेंट लोन में और डिपॉजिट में जो है शेयर है, यानी एसबीआई का ओवरऑल जो है पच्चीस परसेंट शेयर है इन लोन एंड डिपॉजिट। तो इंडिया का जो है सबसे बड़ा बैंक है। एम्प्लॉयमेंट बेस की बात करें दोस्तों, अभी प्रेजेंट में एसबीआई में जो है टू पॉइंट फाइव लाख जो है यहाँ पर एम्प्लॉय हैं अभी वर्किंग में है। और एसबीआई में जो है एवरी ईयर रिटायरमेंट होता है, एवरी ईयर जो है न्यू अपॉर्चुनिटी क्रिएट होता है। और कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है एसबीआई में बहुत ज़्यादा रिटायरमेंट हुआ है। एसबीआई में जो है आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी क्रिएट होने वाला है। यानी दोस्तों आने वाले टाइम में आप सभी को एसबीआई में एसबीआई क्लर्क का, एसबीआई पीओ का और भी कुछ नोटिफिकेशन आप सभी को देखने को मिलेगा। तो आप लोग जो है अभी से अच्छे से एसबीआई का प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए।
और दोस्तों ये आर्टिकल छपा था, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट था, इसको आप ध्यान में रखिएगा। अपने एग्जाम में जो है क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे कि एसबीआई जब फॉर्म हुआ था तो एसबीआई का नाम जो है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया था। जब मैं आप सभी को बैंकिंग हिस्ट्री पढ़ाऊंगा वहां पर सब कुछ जो है हम लोग करके डिस्कस करेंगे। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको आप पढ़ लीजिएगा। नाइनटीन फिफ्टी फाइव में जो है एसबीआई का नाम जो है चेंज होकर के स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पड़ा था। एसबीआई का जो है अट्ठाईस ट्रिलियन रुपी जो है फंड है, इसको आपको याद रखना है। दो सौ साठ मिलियन जो है डेबिट कार्ड है और अप्रॉक्सीमेटली जो है सिक्सटी थाउजेंड जो है ए टी एम है। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि इंडिया का सबसे जो है लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक है। क्वार्टर थर्ड में जो है मोर देन जो है फाइव थाउजेंड करोड़ रुपी जो है एसबीआई ने प्रॉफिट दिया था। तो आने वाले टाइम में आप सभी के लिए जो है एसबीआई में काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी क्रिएट होने वाला है। आप सभी को जो है इस साल जो है ज़्यादा से ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको आप लोग याद रखिएगा। आपके कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके जरूर पूछिएगा। इस आर्टिकल को जा करके अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर किया हूँ, वहाँ से पढ़िएगा। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you for watching banking career. God bless you all.